मुझा आप दिखने मारा चैनल रवनी इन्फुटे फाइनली रेडमी के 20 में मिवा 11 का अपडेट देखने को मिल चुका है जैसा कि आपको पता होगा कि जो टोटल 4 फेजिस थे तो पहला फेज में 22 अक्टूबर से 31 अक्टूबर के बीच में यहाँ पर Poco F1, Redmi K20, Y3, Redmi 7, Redmi Note 7, Redmi Note 7S और Redmi Note 7 Pro को अपडेट मिल आ था यहाँ पर Redmi K20 को 11.2.0 का अपडेट पाइबेस्ट अपडेट इस टेवल में 766 MB का मिल चुका है अगर आपके पास Redmi K20 है तो आप कमेंट जरूर करना कि आपको यह अपडेट मिला है कि नहीं और इसमें भी यह कंडेट है कि यह जो अपडेट है जो लूग बीटा टेस्टिंग के लिए अप्लाई किये थे उन्हीं को मिला है तो इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको पूरा डीटेल में बात समझ में आ सकें यह अपडेट कितने MB कहा क्या नया चेंज़ेस आपको देखने को मिल जाता है तो आप देख सकते हैं कि Sound of Nature, M.I.C.A, Document, Printing और More Features जैसे कि आपने Launch Event में देखा था MIUI 11 के अंदर जो भी MIUI 11 के अंदर New Features से उसे इस अपडेट में सामिल किया गया है इसके बाद अगर मैं बताओं तो यहाँ पर More Features के अंदर भी यहाँ पर रीड कर सकते हैं कि More Features में भी आपको यहाँ पर कुछ अलग-अलग यहाँ पर Features देखने को मिलता है जिसे आप इस अपडेट को करने के बाद यूज़ कर सकते हैं उसके बाद कुछ सिस्टम के अंदर यहाँ पर चेंज़ किये गये हैं शेरिंग के अडिटिंग का कस्टमाइज कर सकते हैं स्क्रीन सोर्ट को और यहाँ पर D&D मोड के नोटिफिकेशन को भी आप यहाँ पर अपने तरीके से यूज़ कर सकते हैं उसके अलाबा लॉग स्क्रीन, इस बार नोटिफिकेशन, सेट के अंदर चेंज़ किये जाते हैं जो कि जितने भी MIUI के अपडेट होते हैं उसके अंदर आपको रेगुलर देखने को मिल जाता है तो ये चेंज़ लोग है, आगे मैं रिवीव वाले वीडियो में आपको बताऊंगा कि पूरा इंटरफेस कैसा है, क्या नया फीचर्स आपको यूज़ करने के बाद कैसा लगता है और क्या बग्स भी आपको देखने को मिलते हैं स्वाइप टाउन का जो है, वो फीचर्स भी आपको सौटकर्ट के अंदर देखने को मिल जाता है काफी असानी से इसा रेड कर सकते हैं इसके अलावा गेम स्पीड बूस्टर का भी सपोर्ट मिलता है, जो कि आपको पहले से भी मिलता था तो चेंज लॉग में, रेड्मी के 20 में आपको ये सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं और ये जो अपडेट है, स्टेवल के अंदर 766 MB का ये स्टेवल अपडेट आपको देखने को मिल जाता है लेकिन यहाँ पर कंडिशन क्या है, मैं आपको अलग-अलग सोर्से से बता दीता हूँ कि कहीं पर आपको इस 740 MB का जो अपडेट है, ये आपको देखने को मिल रहा है कहीं आपको यहाँ पर 766 MB का ये अपडेट देखने को मिल रहा है और ये कुछ ऐसे डिवाइसे के लिए हैं जो की आपने पहले फेस के लिए बीटा टेस्टिंग के लिए आपने अपलाई करा हुआ है जिसमें जो भी डिवाइसें जैसे की Redmi K20, Note 7S, Redmi Note 7, Redmi Note 7 Pro इन सारे डिवाइस का नाम सामिल है और उन्ही सारे डिवाइस को यहाँ पर स्टेवल अपडेट MIUI 11 का 11.0.2.0 का अपडेट देखने को मिल रहा है मैं यहाँ पर आपको द्यान से दिखाओं तो आप देख सकते हैं कि MIUI के जो लोग है उसके उपर यहाँ पर एक बीटा का सायन भी बनता हुआ दिख जाता है जिससे आप समझ सकते हैं कि यह जितने भी अपडेट आज आपको देखने को मिल रहा है वो सारे के सारे जो लोग बीटा टेस्टिंग में आपने अपलाई किया हुआ है उन्हीं को यह अपडेट अभी देखने को सबसे पहले मिल रहा है और इसमें जो भी चेंज लोग है इसके साब से मैंने आपको दिखाया तो अगर आपने भी बीटा टेस्टिंग के लिए अपलाई करा था तो आप अपने OTA में जाकर चेक करते रहो आपको OTA में ये अपडेट देखने को मिलेगा और यहाँ पर जो लोग डिटा टेस्टिंग के लिए अपलाई नहीं किये थे उन्हें भी अपने टाइम से जो की फर्स्ट पेस का सेडूल है उसके इसाब से आपको अपडेट टाइम पर मिल जाएगा उमिद है कि आपको ये इन्फोर्मेशन पसंद रहा होगा कोई भी कोश्चन हो तो आप कमेंट सेक्षिन में कमेंट कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें हमाई चैनल को सब्स्राइब करें और ऐसे ही सपोर्ट करते रहें तो फिर मिलते हैं कि नए वीडियो के साथ तब तक आप ऐसे ही देखते हैं हमारे चैनल रवनी इन्फोटे